नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Aman Kumar. Now we will discuss some of the questions that are related to current affairs. ये क्वेश्चंस दो UPSC के पैटर्न पे डेवलप किए गए हैं, मगर अगर आप लोग SSC, Bank PO, EPFO, CAPF या किसी भी स्टेट PSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, किसी भी तरीके के कॉम्पिटिटिव Exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो वहाँ भी ये इन्फॉर्मेशन आपके काम आ सकती है।
Now friends, the first question is related to tsunami. पहला क्वेश्चन सुनामी से रिलेटेड है। आपके सामने स्टेटमेंट है, the speed of tsunami decreases in shallow water near sea shore. And the second statement says that the Indian Tsunami Early Warning Centre was established in year 2006 by Indian Space Research Organisation. Options आपके सामने हैं। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ए। पहला स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, सुनामी की स्पीड सी शोर के पास जाके कम हो जाती है, मगर सुनामी की हाइट बढ़ने लगती है। डीप ओशियन में सुनामी की स्पीड ज़्यादा होती है पर हाइट ज़्यादा नहीं होती, इसीलिए कभी-कभी सुनामी डीप ओशियन में आपको पता भी नहीं चलेगा कि अगर आप एक किसी शिप पे हैं और सुनामी आपके नीचे से निकल जाएगी तो शायद आपको आइडिया भी नहीं होगा कि सुनामी ट्रैवल कर रही है। सुनामी की ट्रैवलिंग स्पीड डीप ओशियन में 900 किलोमीटर पर आवर तक पहुंच सकती है। वहीं जब ये सी शोर के पास पहुंचती है तो जो एनर्जी सुनामी को स्पीड दे रही थी वही एनर्जी ट्रांसफ़र होने लगती है और उसकी हाइट बढ़ाने लगती है। इस प्रोसेस को कहा जाता है द शॉलिंग ऑफ सुनामी। 2004 की आप लोगों को अगर सुनामी याद है, इंडियन ओशन के रीजन में यही इंडोनेशिया का इलाका था, इंडोनेशिया का सुमात्रा आइलैंड था, जहां एक मेजर अर्थक्वेक आया था जिसका मैग्नीट्यूड लगभग 9.5 के आसपास था। इस कारण एक मेजर सुनामी क्रिएट हुई जिससे ऑलमोस्ट सारी कंट्रीज जो इंडियन ओशियन रीजन में पड़ती हैं वो थोड़ी या ज़्यादा अफेक्ट हुई थी। इंडिया का रीजन भी उससे अफेक्ट हुआ था, अंडमान निकोबार, तमिलनाडु और नीचे श्रीलंका के जितने बीच एरियाज जो सी शोर एरियाज हैं उन सब जगह पे डेविस्टेशन देखने को मिली थी। नाउ जो सेकंड स्टेटमेंट है, it says that the Indian tsunami early warning centre was established in year 2006। देखिए 2006 तक ये बिल्कुल ठीक है, इंडिया ने अपना एक Indian tsunami early warning centre develop किया था, मगर इसको इसरो ने नहीं डेवलप किया, इसे डेवलप किया था Indian National Centre for Ocean Information Service ने। इसका हेडक्वार्टर हैदराबाद में है। Now friends, second question is related to some diseases and their causal agent. आपके सामने कुछ डिजीज हैं और कॉजल एजेंट हैं, आपको सही मैच आइडेंटिफाई करना है। स्क्रीन पे ये मैच है। नंबर 1 मलेरिया प्रोटोजोआ, काला आजार bacteria, typhoid virus, chikungunya virus, dengue virus.
आपको इनमें से सही मैच चुनना है, सही मैच सिलेक्ट करना है। दोस्तों मलेरिया प्रोटोजोआ के कारण ही होता है, तो ये करेक्ट मैच है। इस प्रोटोजोआ का नाम होता है प्लास्मोडियम। प्लास्मोडियम मलेरिया फैलाने के लिए रीजन बनता है। नाउ मलेरिया न्यूज़ में है दोस्तों, इस बार मलेरिया इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का अभी ये प्लान है कि 2027 तक इंडिया को मलेरिया Free कर देना है। नाउ सेकंड इज काला आजार। काला आजार का साइंटिफिक नेम है लेशमैनियासिस। नाउ इसका नाम इसके कॉजल एजेंट के ऊपर पड़ा है। काला आजार प्रोटोजोआ के कारण होता है। इस प्रोटोजोआ का नाम होता है लेशमैनिया। लेशमैनिया भी लार्जली पैरासाइटिक प्रोटोजोआ है। इसको किसी और होस्ट की बॉडी चाहिए। It can be a human, it can be animal, जिसकी बॉडी में एंटर करता है और वहाँ ये मल्टीप्लाई करता है। जिस तरह से मलेरिया एक मॉस्किटो वेक्टर बॉर्न डिजीज है, उसी तरह से काला आजार का जो वेक्टर होता है, जो उसे फैलाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, वो होती है सैंड फ्लाई। सैंड फ्लाई के काटने के कारण काला आजार अक्सर फैलता है। थर्ड इज टाइफॉइड। दोस्तों टाइफॉइड का मेजर कारण होता है एक बैक्टीरिया। इस बैक्टीरिया का नाम है साल्मोनेला टाइफी। कंटेमिनेटेड फूड या कंटेमिनेटेड वाटर कंज्यूम करने से टाइफाइड अक्सर ह्यूमंस में फैलता है। नेक्स्ट इज चिकनगुनिया। देखिए दोस्तों, chikungunya, dengue, Zika, yellow fever, ये कुछ ऐसी बीमारियां हैं जो वायरस के कारण होती हैं। इसमें मगर एक कॉमनैलिटी है, इन बीमारियों को फैलाने के पीछे एक मॉस्किटो है। उस मॉस्किटो का नाम होता है एडीज। एडीज की अलग-अलग स्पीशीज हैं, जैसे एडीज इजिप्टी है, एडीज एल्बोपिक्टस है। बट आपको ये याद रखना है कि एडीज मॉस्किटो के कारण ये अलग-अलग बीमारियां होती हैं, इसकी वजह से बीमारियां फैलती हैं। Now next question is related to some of the institutes. आपके सामने डिफरेंट मैच हैं, आपको पहचानना है कि इसमें से सही करेक्ट मैच कौन-कौन से हैं। First one is National Dairy Research Institute, is it in Karnal, Haryana? Second is Indian Agriculture Research Institute, New Delhi. Third is Central Sugarcane Research Institute, Coimbatore. And fourth one is Central Leather Research Institute, Kanpur. Options आपके सामने हैं, आपको बताना है कि इनमें से कौन से करेक्ट मैच हैं। तो सही आंसर है दोस्तों first one, the A is correct option. A क्यों करेक्ट है? Because Central Leather Research Institute Kanpur में नहीं है, चेन्नई में है। हालांकि फेमस है Kanpur for the leather products, but still ये जो सेंट्रल लेदर रिसर्च इंस्टीट्यूट है that is in Chennai. National Dairy Research Institute भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये न्यूज़ में था। इस इंस्टीट्यूट को ऑलमोस्ट 100 साल पूरे हुए हैं। इसको 1923 में बनाया गया था।
अभी रिसेंटली नाइनटीन्थ कॉन्वोकेशन सेरेमनी हुई नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट की, जहां चीफ गेस्ट बुलाई गई president Murmu. There are some important facts that you must know about the dairy sector. सबसे पहली बात, डेयरी सेक्टर इंडिया के जीडीपी में 5% का कंट्रीब्यूशन देता है। Now another important fact about the dairy sector is that India largest milk producer है। पूरे वर्ल्ड में इंडिया लार्जेस्ट मिल्क प्रोड्यूसर है। पूरे दुनिया में जितना भी मिल्क प्रोड्यूस होता है उसका 23% मिल्क इंडिया में प्रोड्यूस किया जाता है। फर्स्ट जून को वर्ल्ड मिल्क डे बनाया जाता है by the Food and Agriculture Organisation. But ये बात आप लोग याद रखिएगा कि इंडिया में जो नेशनल मिल्क डे है वो फर्स्ट जून नहीं है, बल्कि ट्वेंटी सिक्स्थ नवंबर को इंडिया में नेशनल मिल्क डे बनाया जाता है। First June world milk day है, but twenty six November national milk day है। ट्वेंटी सिक्स नवंबर डॉक्टर वर्गीस क्यूरिन का बर्थडे है। Now the next question is related to Goldman Environmental Prize. You need to identify कि दिए गए स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। Number one is the prize is given on Earth Day, which is 22 April. Second is the prize is given to environmental activist working at grassroots level. Options आपके सामने हैं। वेल, ये दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। गोल्डमैन Environmental प्राइज 22 अप्रैल को, जो कि अर्थ डे की तरह बनाया जाता है, 22 अप्रैल को दिया जाता है। Second statement is also correct. ये जो ग्रास रूट लेवल पे डिफरेंट एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट काम करते हैं उनको अप्रिशिएट करने के लिए, उन्हें मोटिवेट करने के लिए प्राइज दिया जाता है। 2023 के विनर्स जो हैं वो अनाउंस कर दिए गए हैं, स्क्रीन पे उनके नाम हैं।
So with that I conclude this particular video. Thank you very much. My name is Aman Kumar. I expect कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, इसे शेयर कीजिए, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए।